राम राम दोस्तों जै बाबानीम करूली महराजी की दोस्तों आज मैं आपको श्रीमत भागवत गीता जी का बारभा अध्याय बक्तियोग का वरिनन करूंगा इसका रस्पान कीजिए और भगवान कृष्ण जी का है शिर्वाद भाएं तो शुरू करते हैं अर्जुन ने पूछा जो आपकी सिवा में सदैव तत्पर रहते हैं या जो एव्यक्त निर्विशेश ब्रह्म की पूजा करते हैं इन दोनों में इसे किसे अधिक पूर्ण सिद्ध माना जाए श्री भगवान ने कहा जो लोग अपने मन को मेरे साकार रूप में एकागर करते हैं और अतियंत स्रदापुरों के मेरी पूजा करने में सदैव लगे रहते हैं वे मेरे द्वारा परम सिद्ध माने जाते हैं लेकिन जो लोग अपनी इंद्रियों को वस्मे करके तता सबों के पृति संभाव रखकर परम सत्य की निराकार कलपना की अंतरवत उस एव्यक्त की पूरी तरह से पूजा करते हैं जो इंद्रियों की अनभूती के प्रे है सर्व्यापी है कलपनिय है एपरवतनिय है अचल है तथा धुरूब है वे समस्त लोगों के कल्यान में संलगन रहकर अंतते मुझे ही प्राप्त करते हैं जिन लोगों के मन परमेश्वर के एव्यक्त निराकार सरूप के पृति आ सकते हैं उनके लिए प्रगती करपाना अतियंत कश्ट प्रदैर देधारियों के लिए उस शेत्र में प्रगती करपाना सदैव दुसकर होता है जो अपने सारे कारियों को मुझे पर अर्पित करके तदा एविजलित भाव से मेरी भक्ती करते हुए मेरी पुजा करते हैं और अपने चितों को मुझे पर इस्तीर करके निरंतर मेरा ध्यान करते हैं उनके लिए हे पा इवान में अपने चित को इस्थिर करो और अपने सारी भुद्धी मुझे में लगाओ इस परकार तुम निशन देहे मुझे सदेवास करोगे। हे अरजुन हे रधनजय यदि तुम अपने चित को इविचल भावसे मुझे पर इस्थिर नहीं कर सकते तो तुम भक्तियोग के विधी विधानों का पालन करो। जिद्धी को प्राप्त होगे। किन्तो यदि तुम मेरे इस बावनाम रत्त में कर्म करने में एसमर्थ हो तो तुम अपने कर्म के समस्थ फलों को त्यापकर कर्म करने तथा आत्म इस्थित होने का प्रियत्न करो। यदि तुम यह अब्यास नहीं कर सकते तो ग्यान के अनुस्रीलन में लगाओ। ज्यान के अनुस्रीलन में लगजाओ। लेकिन ज्यान से स्वेष्ट ध्यान है वो ध्यान से भी स्वेष्ट कर्म फलों का प्रियाग है क्योंकि ऐसे त्याग से मनुस्र को मन सांति प्राप्त हो सकती है। जो किसी से द्वेष्ट नहीं करता लेकिन सभी दियों का सभी जियों का द्यालु मित्र है जो अपने को स्वामी नहीं मानता मित्याएंकार से मुक्त है जो दुख सुक में संभाव रहता है। जिसनु सदेव आत्म संतुष्ट रहता है आत्म संयमी रहता है तता जो निश्चे के साथ मुझे मन तता बुद्दी करके बक्ती में लगा रहता है ऐसा बक्त मुझे अतियंत प्रिय है। जिसके जिससे किसी को कष्ट नहीं पूंचता तता जो निकिसी के द्वारा विचलित नहीं किया जाता जो सुक दुख में बैत तता चिंता में संभाव रहता है वे मुझे अतियंत प्रिय है। मेरा ऐसा बक्त जो सामान्य कार्य कलापों पर आश्रित नहीं है जो सुद्ध है दक्स है चिंता रहित है समस्त कष्टों से रहित है और किसी पल के लिए परियत नहीं रहता मुझे अतिय से प्रिय है। जो नहीं कभी हर्षित होता है जो ना सोक करता है नहीं पच्टाता है वो नहीं इच्छा करता है तता जो सब सुब और असुब दोनों परकार की वस्तों का प्रित्याब कर लेता है ऐसा भक्त मुझे अतियंत प्रिय है। जो मित्रों तता सत्रों के लिए समान हो जो मान तता अपमान सीत तता गर्मी सुख तता दुख यस तता अपियस में संभाव रखता है। जो दूसित संगती से सदैयमुक्त रहता है जो सदैयममोन और किसी विवस्तोय से संतुष्ट रहता है जो किसी परकार के घरबारी की परवान ही करता जो ग्यान में दृडढ है और जो भक्ती में संलग्न है ऐसा पुरुष मुझे अतियंत प्रिया है जो इस बक्ति के अमर्पत का अनुसरन करते हैं और जो मुझे ही अपना चरम लक्ष बनाकर सद्धा सहीत पूर्ण रूपेन सनलगन रहते हैं वे बक्त मुझे अत्यांत अधिक प्रिय हैं तो दोस्तों ये स्रीमत भागवत का गीता जी का बारववय अध्याए बक्तियोग इसका रस्पान आपने किया होगा ये अमरतरस है भगवान की वानी है तो दोस्तो कल फिर मैं आपको अगला तेरवाध्याय का रहुंगा तेरवाध्याय का नाम है परकर्ति के तीन गुन कि नहीं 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 परकर्ति पूर्स्टता चित्ना यह तीरवाय अध्याय दोस्तों तो अब आगया लेता हूं बाबाजी की किर्पा आपके उपर जरूर रहे और चैनल को सब्सक्राइब आवस्टे करें ताकि बाबाजी की किर्पा आपके पास और ये धार में के धर्म लाब लगतार मिलता रहे और बाबाजी और माराजी सदेव आपके उपर अपन कर दिम कर दिमा घ्क